नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel technical Pankaj zone में। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक न्यू एक्सचेंज एप्लीकेशन के बारे में, जिसका नाम है gate.io exchange application. और इस वीडियो में हम जानेंगे कि gate.io exchange पर कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और KYC कैसे कंप्लीट करना है और gate.io application के फीचर्स के साथ साथ कुछ क्रिप्टोज को खरीद कर और बेच कर दिखाऊंगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना ताकि इस एप्लीकेशन का पूरा ज्ञान आपको मिल सके। तो सबसे पहले हम gate.io application में रजिस्ट्रेशन कैसे करना है यह जानेंगे। तो इससे पहले गाइज कि किसी भी crypto exchange में ट्रेडिंग करने से पहले उस एक्सचेंज के टर्म एंड कंडीशन को जान लेना चाहिए, उसका रोड मैप क्या है और आने वाले टाइम में वो किस प्रकार से हमें अच्छा एक बेनिफिट देता है। क्योंकि गाइज हर एक एक्सचेंज का गैस फीस अलग-अलग होता है, यानी कि जो चार्ज होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। तो मैंने काफ़ी अच्छा इस पर सर्च किया है और जैसा कि गाइज मैं आपको आपके ट्रस्टेबल के लिए आपको बता देता हूं कि ये जो एक्सचेंज एप्लीकेशन है, आप देखेंगे कि एक्सचेंज में जो टॉप टेन एक्सचेंज हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर पे यहाँ पर आप देखेंगे कि बाइनेंस आता है और यहाँ पर gate.io जो एक्सचेंज है ये फिफ्थ नंबर पे है और जो इसे अभी रैंकिंग जो मिला हुआ है टेन बाई टेन रैंकिंग मिला हुआ है। तो जैसा कि ये जो एप्लीकेशन है गाइज हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेबल है, जहां पर आप ट्रेडिंग करके आप एक अच्छा खासा यहां से बेनिफिट ले सकते हैं। तो गाइज यहां पर gate.io application में रजिस्ट्रेशन कैसे करना है आइए जानते हैं। सबसे पहले gate.io application में अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे ही गाइज जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो एप्लीकेशन को जो आप, आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना है, एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन करनी है। तो इसके लिए ऊपर जो ये ऑप्शन है यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है, जहाँ पे लॉगिन एंड साइन अप का ऑप्शन है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर ऐसे ऑप्शन आ जाता है। तो गाइज हमें इस एप्लीकेशन में क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करना है। तो रजिस्टर नाउ के सेक्शन पे यहाँ पर हमें क्लिक कर लेनी है और क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है और यहाँ पर हम अपना मेल आईडी जैसे कि यहाँ पर सबमिट कर लेते हैं, पी के एंड जो मेरा मेल आईडी है ये आप देख सकते हैं एंड पासवर्ड मैं क्रिएट कर लेता हूँ। पासवर्ड जो होगा मेरा, ये पासवर्ड मैं अपना यहाँ पर दे देता हूँ। देन यहाँ पर गाइज आप देखेंगे कि फंड पासवर्ड एक अलग ऑप्शन है। तो ये फंड के लिए जब फंड आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन करेंगे यानी कि डिपॉजिट एंड विड्रॉ करेंगे तो उस टाइम पे जो पासवर्ड यूज होगा वो फंड पासवर्ड होगा। तो गाइज यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना कि ये जो पासवर्ड है एंड फंड पासवर्ड ये दोनों सेम नहीं होना चाहिए। अगर सेम भी करेंगे तो ये एक्सेस नहीं करेगा। तो इसके लिए गाइज यहाँ पर हम कुछ अलग यहाँ पर अपना ये पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। और जैसे ही गाइज यहाँ पर आप देखेंगे कि फंड पासवर्ड मैंने यहाँ पर अपना क्रिएट कर लिया है। और आगे जो ऑप्शन है यहाँ पर कि invite by account ID, okay guys, तो यहाँ पर जो मैं अभी अकाउंट आईडी दे रहा हूँ यही आप अपना यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। ये जो इनवाइटेड कोड है ये जब आप सबमिट करोगे तो इसका आपको अलग से एक बेनिफिट मिलेगा। अब नेक्स्ट के सेक्शन पे हम यहाँ पर साइन अप के सेक्शन पे क्लिक करते हैं। तो गाइज यहाँ पर ऑप्शन में आ रहा है कि fund password is too close to your login password. Okay guys, तो अब क्या करते हैं गाइज, यहाँ पर हम थोड़ा सा ये जो कैरेक्टर है फंड पासवर्ड का ये हम थोड़ा क्रिएट कर लिए और साइन अप के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना कि जो पासवर्ड आप क्रिएट कर रहे हैं वो आपका मिनिमम एट डिजिट का होना चाहिए। उसके बाद अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो मिलान है, मिलान के सेक्शन पे यहाँ पर हम जो है मिलान, इसको मिलान कर देते हैं। इसके बाद ये वेरीफाई होता है और जैसा ही गाइज Verification कोड जो है ये हमारे मेल आईडी पे जाएगा। तो मैं अपना यहाँ पर मेल आईडी सब देखता हूँ, मेल आईडी पे यहाँ पर आया हुआ है या नहीं। तो गाइज जैसे कि यहाँ पर Gate.io से यहाँ पर एक Verification के लिए कोड आ गया है, ये है कोड अपना, ये कोड मैं अपना सबमिट कर देता हूँ। और जैसे गाइज मैंने यहाँ पर कोड सबमिट कर लिया है, आगे का जो प्रोसेस है आप इस प्रकार से देख पाएंगे कि यहाँ पर गाइज क्या है कि अब इस एप्लीकेशन में आपने अपना जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो आपने कंप्लीट कर लिया है, जैसे कि मैंने यहाँ पर अपना कंप्लीट कर लिया है। तो गाइज रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बहुत ईजी है और इसके बाद जब आप इस एप्लीकेशन में अपना मेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करेंगे तो आपके सामने कुछ अब इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो जैसे ही गाइज यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर फिर से आपको मेल Verification का एक प्रोसेस से गुजरना होगा। तो गाइज मेल पर हम फिर चलते हैं और मेल पे फिर से एक यहाँ पर कोड आएगा, जो कोड होगा वो कोड हम यहाँ से कॉपी करके और पेस्ट कर देंगे जो ऑप्शन आया हुआ था। तो जैसे ही गाइज यहाँ पर जो ये कोड है, कोड फिर से मैं अपना यहाँ पर देता हूँ। तो ये जो कोड है ये कोड मैंने दे दिया है। अब गाइस जैसा ही गाइज यहाँ पर फर्स्ट जो स्टेप है, फर्स्ट साइन अप का ये कंप्लीट हो गया है। जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पर आप KYC कैसे होगा उस पर मैं बात करूँगा। और जब KYC आप यहाँ पर कंप्लीट कर लोगे देन आप यहाँ पर ईजिली क्या है कि अपना ट्रेडिंग इस एप्लीकेशन में कर सकते हैं। तो अब जो है कि KYC का जो ऑप्शन है, KYC के सेशन पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज क्या होगा कि आप अपना कंट्री चूज कर लेना जिस कंट्री से आप बिलोंग करते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर अपना इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ, I N D I A India. Okay guys, India यहाँ पर सेलेक्ट हो गया। देन यहाँ पर अपना फुल नेम सबमिट कर लेनी है। फुल नेम सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर आईडी डॉक्यूमेंट्स में जैसे कि तीन ऑप्शंस हैं, नेशनल आईडी है, पासवर्ड है एंड सॉरी पासपोर्ट है एंड ड्राइवर लाइसेंस का है। तो जो आपको सूटेबल लगे वो आप यहाँ पर आईडी सबमिट कर सकते हो। तो जैसे ही गाइज यहाँ पर जो आईडी आपका होगा, आईडी में क्या होता है, ये फ्रंट साइज होता है एंड एक बैक साइज होता है। तो फ्रंट जो फ्रंट होगा, फ्रंट में यहाँ पर नंबर वन पे करना और जो बैक साइड है वो बैक साइड को आप अब यहाँ पर रखोगे। ओके गाइज, जो सेकेंड ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पर ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट यहाँ पर गाइज क्या करना होगा आपको, एक जैसे कि ब्लैंक पेपर लेना होगा। ब्लैंक पेपर पे ये जो आईडी होगी gate.io की आईडी जो होगी उस पर आप लिख लेना है। और देन जो आईडी यहाँ पर आप सबमिट कर रहे हो, जैसे कि नेशनल आईडी हुआ या पासपोर्ट हुआ, तो जो वो आईडी है वो हाथ में ले करके एक सेल्फी यहाँ पर आपको लेनी है, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है। ओके गाइस, सेम ऐसे ही आपको करने के बाद यहाँ पर जो सेल्फी होगा वो सबमिट करने के बाद कंटिन्यू के सेक्शन पे आपको क्लिक कर देनी है। जैसे ही आप कंटिन्यू के सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सिंपली गाइस क्या होगा आपका जो है कि KYC का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। और जैसा कि KYC का जो नोटिफिकेशंस आएंगे आपको, ये आपका 24 घंटे के अंदर ही आपके मेल पे वो नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप फिर से यहाँ पर लॉगिन करने के बाद जो आगे का प्रोसेस है ट्रेडिंग का वो आप इजीली ट्रेडिंग कर सकते हैं। ओके गाइज, तो ये रहा आपका KYC से रिलेटेड। लेकिन यहाँ पर सेकंड KYC भी होता है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। और इस एप्लीकेशन में सिक्योरिटी के पर्पज से एक और KYC का प्रोसेस से आपको गुजरना होगा। तो जैसा कि गाइज जो ऊपर का ऑप्शन है, ये इस ऑप्शन पर हम फिर से क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो ऑप्शन एक आएगा आपका सिक्योरिटी सेंटर का। तो गाइज यहाँ पर जो सिक्योरिटी सेंटर है यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है। तो जैसे ही गाइज यहाँ पर आप अपना फ़ोन नंबर सेट कर सकते हैं, यहाँ पर गूगल ऑथेंटिकेटर कर सकते हैं। हालांकि ये गाइज अभी ज़रूरत नहीं है, आप फ़ोन नंबर अपना वेरीफाई कर सकते हो। ओके, और देन यहाँ पर आपका मेल यहाँ पर वेरीफाइड हो चुका है। और जैसे ही गाइज यहाँ पर KYC 2 का ऑप्शन है जो कि अभी नॉट वेरीफाइड है। यहाँ पर सिंपली आपको क्या करना है गाइज, एक बस आपको सेल्फी देनी होगी और सेल्फी कंप्लीट करने के बाद जो यहाँ पर सेकेंड KYC होगा ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। ओके गाइज, तो ये रहा आपका KYC से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। अब हम बात करते हैं गाइज यहाँ पर जो ये एप्लीकेशन है इसके फीचर्स के बारे में। तो ये फीचर्स में आप देखेंगे कि यहाँ पर काफ़ी अच्छा ये जो फीचर्स हैं, फीचर्स में आप यहाँ पर बहुत सारे क्रिप्टोज हैं जो कि आपको अदर एक्सचेंज पे देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर अनलिमिटेड कॉइन्स हैं। ठीक है गाइस, जो न्यू लिस्टिंग होती है एप्लीकेशन का वो Gate.io application पे भी लिस्टिंग होती है वैसे crypto currency का, जो कि आने वाले टाइम में हमें एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। तो ये रहा आपका Gate.io application से रिलेटेड जो रजिस्ट्रेशन एंड KYC का प्रोसेस था। अब यहाँ पर इसके नए फीचर्स हैं, इस पर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो जैसे ही गाइस यहाँ पर फीचर्स में आप देखेंगे कि यहाँ पर कॉपी ट्रेडिंग का ऑप्शन है, पी टू पी ट्रेड कर सकते हैं, Gate.io फाइनेंस का भी ऑप्शन है, फाइनेंस भी आप ले सकते हैं, एनालिटिक्स का है, स्टार्टअप भी है, and then liquidity mining NFT का बॉक्स भी आपको मिलेगा। और सबसे गाइज यहाँ पर ये इस एप्लीकेशन का फीचर्स मुझे ज़्यादा अच्छा लगा ये है कि जैसे कि यहाँ पर give away time to time होते रहते हैं। तो जैसे गाइज यहाँ पर जो ऑप्शन है गिव अवे का, गिव अवे में आप देखें, देखेंगे कि यहाँ पर आपको एक रिवार्ड भी मिलता रहता है पर डे, और ये जो रिवार्ड होगा ये रिवार्ड आप अपना कन्वर्ट कर सकते हैं डॉलर में, और आने वाले टाइम में जो डॉलर होगा उससे आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। ओके गाइज, इसके अलावा भी यहाँ पर लिमिटेड टाइम के लिए यहाँ पर गिव अवे जो है कि अनाउंसमेंट किया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ आप देखेंगे कि गेट यूनियन मेटावर्स अवार्ड्स का ये जो है कि अभी प्रोग्रेस में है, एंड बहुत सारे ऐसे आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे। इन प्रोग्रेस में है, सेकंड वाला भी इन प्रोग्रेस में है, चार अभी यहाँ पर गिव अवे चल रहा है जो कि अभी प्रोग्रेस में चल रहा है। ओके गाइज, इसके अलावा भी होल्ड एंड अर्न का भी ऑप्शन है। ये आप फीचर्स को आप देखेंगे तो धीरे धीरे सारी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ जाएंगी। ओके गाइज, तो आज के वीडियो में मैंने आपको बताया KYC एंड इस एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। इसके बाद गाइज यहाँ पर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इस एप्लीकेशन में किसी भी crypto को बाई एंड सेल किस प्रकार कर सकते हैं। ओके गाइज, तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ आपका बिटकॉइन। बिटकॉइन की वैल्यू जैसा कि अभी गाइज वो फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास है और इसे अगर हम जैसे कि trade करना है तो trade का जो ऑप्शन है यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है, trade के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और सिंपली यहाँ पर देखेंगे गाइज कि अगर अभी करंट में जो इसकी वैल्यू है, आप कितना यहाँ पर बीटीसी लगाना चाहते हैं, कितने डॉलर का आप यहाँ पर किस अमाउंट में लेना चाहते हैं, तो सिंपली आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको पुट कर देना है और पुट करने के बाद यहाँ पर आपको बाई कर लेनी है। ओके गाइज, तो बाई का ऑप्शन है एंड यहीं पर आपको जो ऑप्शन है सेल का भी ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर। तो यहाँ से आप जो कॉइन्स अब जो बाई किए रहेंगे उसको आप इजीली यहाँ पर सेल भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा प्रोसेस है। साथ में बहुत ही सबसे अच्छी बात गाइज इस एप्लीकेशन का है कि ये एप्लीकेशन जो है हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेबल एप्लीकेशन है। इसमें आपका किसी भी प्रकार का जो पैसा है वो नुकसान नहीं होगा, जो अमाउंट्स होंगे वो नुकसान नहीं होंगे। तो ये एप्लीकेशन मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, अगर आपको अच्छा लगे तो इस एप्लीकेशन के थ्रू भी आप क्रिप्टोज में ट्रेडिंग कर सकते हैं। ओके गाइज,
आज के वीडियो में बस इतना ही। अगला video gate dot io application के फीचर्स के बारे में होगा, साथ में इस एप्लीकेशन में कैसे डिपॉजिट एंड withdraw लेनी है उसका कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में देने वाला हूं। तो गाइज वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर देना, साथ में अपने फ्रेंड में इसे शेयर भी कर देना। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।